इस मूवी उनकोड़िट बाइब पाची 87 मेरे करीब आई ये और करीब क्योंकि जितने ध्यान से आप देखेंगे उतना ही आपको बेवकुफ बनाना असान होगा क्योंकि देखते वक्त आपकी नजर तो मुझ पर होती है लेकिन आप मुझे देख नहीं रहे होते आप सर्च कर रहे होते हैं अपने जवाब के लिए मेरा काम है कि आप उस खास वक्त में अपना सबसे कीमती तोफ़ा मुझे दें वो है आपकी तवज्जो मैं उससे आपके खिलाफ इस्तामाल करूँगा अब मैं इस ताश को फिलिप करूँगा और आपको एक कार देखना है ये वला नहीं ये तुम मुझे पता है बड़े ध्यान से देखिए ये तो काफी थे था इतिंक तुम रड़ी हो? ओके नजर आया तुम्हें? थेल्क में तुम्हारे जहर में हैक्छाइंना नजरा रहा है? यह इस लिए क्योंको तुम्हारा कार्ड यहां नजर आ रहा है श्लिए कुएके तुम बहूत गौर कर रहा हुआ और इसी बात से मैं मना करता रहा हूँ, जितना तुम गोर से देखोगी, उतना है कम देखोगी. मेरी आखोँ में देखो, और सोजाओ, और अगर तुम ये नोट कुछ सकती हो, तो ये तुम्हारा है, चलो आओ, पकड़ो, अगर तुम अपना नाम बता सको, तो ये तुम्हारा हुआ, अल्राइट, तुम यही पर इंतजार करो, और मैं थोड़ा, तुम्हारे शोहर को मत बताना, मस करा ओ, पीच, कॉक्टेल्स, फ्लॉरिडा, देखो, वोई बिजनस टिप था मैने वहां परी है, हाँ, हाँ, वो शायद दुनिया का सबसे पुराना बिजनस है, सब कारी कर रहा है, उसके, हाँ, तुम्हारी बेस्ट प्रेंट का नाम सोच रहे हो, ए, पी, सी, T, E, F, G, H, I, J, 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 Jan, J, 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 Jan,ie, Janet, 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 कौन है, तुम जानती हो, Janet, क्यूदि, तुम्हारी बेस्ट प्रेंड तु नहीं, तुम्हारी बेहन है वो, वो, तुम्टु बिजनस ट्रिप पर गए थे, घालबद।, तो तुम बिजनस ट्रिप पर नहीं गए हुए थे, ब ना वालेट निकालो, कमान जल्दी करो, तुम सब को इसी तरह रूटते हो, नहीं सिर्फ तुम जैसे शरीफ लोगों को, ये क्या है, दोसों दे रहे हो मुझे इस काम के, देखो ये बड़ा काम है, मैं धाइसों से कम नहीं लोगा, तुम बाग कमी नहीं हो, हाँ, सही कहा, ओ क्रीमों का दे रहा हो तुमें, और तुम जाग जाओ, खैर हमने पूरी कोशिश की, मंगर कुछ लोग तो हिपनेटाइज होते ही नहीं, मैंने कुछ गलत किया, नहीं, तुमने बहुत अचा किया, खयाल रखना है इसका, हम पहले एटियम पे चलते हैं, कुछ पैसे में, लेडिस एंट जेंटलमें, मैं हूं मुस्तक्बिल का अधीम तरीम जादूगर, और मैं पूरे एक सो डॉलर दूँगा उसे, जो मुझे ये बताए कि ये ट्रिक मैंने कैसे किया, यहाँ बुकलिन में मेरे हाथ में एक आम किसम का चम्चा मोजूद है, आप देख सकते हैं, अब आप सब पूरी तवज्जो के साथ देखिए कि क्या होता है, क्यूंकि मैं अपने दमाग से इस चम्चा को मोरने लगा हूँ, थैंक यू, थैंक यू, सब को दिखाए, ये क्या है, एक मिनिट मुझे दिखाऊ जादू का चम्चा, मुझे और भीट रिखाते हैं, अबलेट यहा है तुमारा आपकी नदर बहुत अजिए थैंक्स मेर मॉलेट, मेरा वालीट, मेरी घड़ी सब्सुक्त को पकड़ अगरो, जएट वाले अदितोंको पकड़ो ओके लॉस एंटलेस तो क्या आप सब गया हैं ये जब ये फ्लॉक जीरो पे पहुंचेगा तो ये आदब खोर मच्छियों से भारा हुआ टैंग उपड़ से गिर जाएगा और मेरे हातों में हत्कडिया होंगी वान टू ट्री अ कि अरू हो... ऐजू को कि वानते पोना हाँ कि वानतिक districts भ हृब है कि अरू टी बाँ कि वार को पाςだ कि पहुर जाँ प्रिए जोजट! और जोएँ! कुम अ, ये सब बक्वास है, तुम्ने से कौन कह रहा था कि ये एक ट्रिक है I am your biggest fan I can tell by the way you're attacking my face right now, close the door, get out of harm's way Yay! Wait, how did you do that照.. Seven of diamonds on the side of the tower? Yeah, that's a trade secret Uh-uh Uhh, I'll give you a hint, it involved scribing the tower electrician How much? 50 bucks So hard Oh, thank you Is it always a seven? I can do that trick 52 different ways Can you do 52 different tricks on me? I'll see what I can do Ooh, magic man तुम फिकर ना करो मैं तुम्हारे पास मेरा नहीं है जादू मैं ढूल लोगा गुडबाई बहुत कमीने हो तुम करता है जाहीं तुम चला नहीं हो तुम मेरा नहीं पास मेरा नहीं हो तुम करूब्र मॉस्तों बहुत कर वां पुम्हारे का सब्सकति प्रणा है। झाल झाल तुम तुम्हार पास कार्ड है मैंने बड़ी अच्छी बात है उबारक हो तुम्हारी अंदर बुलाता हूँ तुम्हारी बे नाम पोस्ट अपनी वेबसाइट पर देखती रहींगी तुम्हारी वेबसाइट भी है बड़ी अच्छी बात है गुड़ फुर यू तुम्हारा नाम क्या है बहला नहीं हैंली तुम्हारे कॉफी कप पर लिखाएं इमानदारी का शुक्रिया वैसे इसो मेंटलिजम नहीं मुशाहिदे की ताकत कहते हैं और मेरा मुशाहिदा कहता है कि तुम बहुत खूबसूरत हो ओके बहुत हो वेरी गुड़ आपने काफी अच्छे तरीके से ब्यान किया जे डैनियल एट्रस आपसे मिलकर खुश हुई मैं बस आपसे यह कहना चाह रहा था कि मुझे आपके मेंटलिजम में कोई दिल्चस्पी नहीं है चाहिए सच है चाहिए कोई बखवास है हम पर मत्मा एक मिनट मेरे जह में आ रहा है कि तुम एक सुल्जे हुए पागल अंशुरी कि हम पहले मिल चुके हैं दैनियल यह जानने के लिए तुमसे पहले मिलने की जरूरत नहीं है। ठीक है मेरी तारीफ करने का शुक्रिया आप इसे तारीफ समझते है तो ठीक है ओके ट्रेट बाह एक और कंप्लिमेंट तो इसलिए तुम लोग कपल नहीं हो एक क पिटाती थी रिबेका बहुत साल उसमें फिट रही क्या तुम्हें अन्दाज़े उन कपड़ों के साथ उसमें फिट रहने कितना मुश्किल है नहीं मैं मेन अट्रेक्शन होता हूँ ओके ओके तो इस बेवकुफ ने कभी भी तुम्हारी कदर नहीं की और मेरा यकीन करो के तुम बहुत काबले कदर हो तुम काफी अच्छे कहानी बास हूँ मीद है तुम्हें एक दूसरे के साथ मजाएगा नहीं करो जे टैनियल एकलस आपने अब तक जो भी करतब किये हैं मैंने सब के सब देखे हैं आप आइडियल है मेरे ओ मेरा हकीकी फैन बहुत खुश ही तुमसे मेरा नाम जैक है बाइदावे क्या तुम्हें भी काड मिला है हाह perman है असब मैंने कार वा इंधम दैवी 5 कि कुछ भी कुछ भी लॉट नहीं होता है कि कौनसी जगा है मुझे लगा मेरा ही अपार्टमेंट गंदा है यहां पर बहुत ज़्यदा ठड़ है वो क्या है मुझे नहीं पता क्या लिखा इस पर तुम अब नहीं खिल पाओगे एक गुलाब की तर्मी गाइज क्या हुआ है यह गाइज है रिलाक्स बरफ का तुमा है कुल हाँ तुमें क्या लगता इसका क्या मतलब है एक मिनट एक मिनट मुझे समझ नहीं हो थेंक यू वक्त लेने का शुक्रिया देखो दोस्त ऐसी चीजे जानने के लिए थोड़ा दिमाग लड़ाना वड़ता है तो तुम खुद को बुदा समझते है अगर वो इतने जहीन थे तो देखो मैंने जहानत का कभी दावाने किया अगर इतना जहीन होता तो तुम्हारे साथ क्यों पहरा हो ठीक है लाफबर्ग्स अब बस भी कर दो डैनी क्या तुम ने यह किया है ओई तुम ने किया होता कोई मुझ से पूछे शायद मैंने किया हो कवाला यार कूशी यहीं नहीं लेता लाइट नहीं आ रहे यहां पर चलो चेक कर लेते हैं वाव ब्लू पीन्स कमाल की चीज़ है तह क्या लगता है किस ने किया हो गई है कुछ पता नहीं अगर मैंसे जरूर मिलना चाहूँगी यह एक शो है यह एक शो है आज रात हम यहां कुछ ऐसा करने जा रहे हैं कुछ से हम बहुत मुन्फरेद हो जाए है इस आफ्रीप्रेद में हम कुछ ऐसा करने जा रहे हैं कि लॉस रेकस के स्टेज पे कभी नहीं है बलके दुनिया के किसी स्टेज पर नहीं हुआ लेडिज और जेंटलमें आज साथ हम एक बैंठ रूटने जा रहे हैं इस दुरू करने पर सलों किपने शुष है मैं तो बहुत इस्टाइटीड हूँ आप रूगों कर क्या खेया है यहां पर रिकॉर्णिंग करने की इजाज़त नहीं है यह मुझे दे दीजी हम छोग के बाद आपको दे देंगी यहां पर कौन है जो चाहता है कि उसका बैंक रूटा जाए काफी जादा लोग लोटना चाहते है भाई तो अब हम रैंडम ली चूज करेंगे कुछी को मेरे साथ ली यकीन दिहानी करेंगे कि यह रैंडम होगा यहां पर यहां पर यहां पर हैं यहां पर फूश हो रहे हैं यह तो उनकी बारी है B-513, कहा हो तो, सर, प्लीज खड़े हो जाईए, ये रहे, हाई, क्या आप प्लीज मुझे कन्फर्म करेंगे कि ये वाकिया आपकी सीट है, B-513, जी, ओके बहुत हो, अब, प्लीज आप हमें अपना और अपने बैंक का नाम बताईए, जी, मेरा नाम है ATN for sale, और मेरे बैंक का नाम है Credit Republican of Paris, French, ओके, वैसे अगर कोई लोकल मैंक होता तो हमारे लिए थोड़ी आसानी हो जाती, मगर ठीक है, चले हमने वादा किया, हम अपना वादा पूरा करेंगे, आप प्लीज स्टेज पर आजएए, हम आपका बैंक लुके लिए, और जब तक यहां पहुंचते ह हैं, वो हमारे मौसिन हैं, हमारे दोस्त हैं, प्लीज वैलकम मिस्टर आर्थर ट्रेसलर, फ्लीज खड़ें जई आइए, यहां के वाहिद चक्स जिनके पास कुईन का सेलफ़ोन नमबर है, एक्चली प्लीज आप खड़े रहे हैं, मैं कहना चाहूँगा कि जब हम मिस्टर अगर तुम अच्छी निकली जितनी तुम समझती हो, तो फिर ऐसा करने की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी, अभी तक हमारा काम ख़तम नहीं हुआ, आप पहले देखिए और फुर दिसाइड कीजिए, लेडिज और फिर हम भूजू करते हैं, हमारे फिरों की खड़कर मेरि रहा है, हमारी जादू की दुनिया में उसे कहते हैं, टेलिपोटेशन हेल्मेट, आपको ये हल्मेट अपने सर पर पहना है, ताके आप जमानों मका की कैद से बाहर हो जाने, और आप पहुँच जाएं अपने बेंक, आठवे, नहीं, नौवे कुर्डर, हाँ, अब जब आ अब वहाँ पहुच जाएंगे, तो इस हल्मेट के जरी हम आप से बातचीद करने के काबे होगे, चलो, ओ माई गाड, बहुत खुबसूरत है, इस के अज़ाद के खुबी है कि ये बहुत स्टाइलश, अब वो टाइम नहीं रहा जब फ्रेंच लोगों को अमेरिकन्स अब बताईया इनके सर पर ये खुबसूरत लग राएंगे, अब आप से काड़ दिर कर दीजिए, अर्दू में अगर मुमकिन हो तो, मज़ाग अच्छा करते हो ठेंक यू इस अपनी जेबे रहे हैं और अब काम शुरूर अब एट हैं चलो अब हम अपने इस जदीद मशीन में पैटते हैं तुम अपनी कामियाबी से एक कदम ही दूर हो यहां वेगयुस में ग्याना बचकर पचास मिनट हो रहे हैं यानि पैरस में आट बचकर पचास मिनट होगे दस मिनट बाद तुम्हारा बैंक खुलने वाला है वान टू स्वी क्या बखवास है एटियन ये इस तरीके से तो नहीं होना चाहिए था एटियन यार बड़ा अच्छा आदमी था वो बैचारा कहां चला गया वेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेटवेट तो लगता है तकरीबन 3 million euros है यहां पर ओके ओके अब आपको पता है क्या करना है आप वो बहुत कार्ड जो आपने साइन किया था पनी जेब में से निकाली है और मैं चाहता हूं कि आप आज के शोखी टिकेट भी अपनी जेब में से निकाली है इन दोनों चीज़ों को रखम के बीच में रख दीजे अब भैंक दीजे अब आपके हेलमेट के एक साइट पे आपको एक बटन मिलेगा इसे दबाईएगा नहीं से ये बटन एक वैक्यूम क्रेट करेगा जो के जोड़ेगा पैरिस को लास वेगस से ओके अब दबाईएएएएएएएएट अब जरा संभल के अब तुम्हे थोड़ी खला महसूस होगी अब तुम्हेएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए झाल झाल जादूगरो ने जादूगरो ने अब कहाँ भी है वो मैं आ रहे हैं हम उन्हें पकड़ने जा रहे हैं जादूगरो ने जादूगरो वाले केस पर लगा रहा हूं देखें मैं इस केस को हल करने में बस थोड़ा ही दूर रह गया हूं आप प्लीज इस पर तरकल सन को लगा दें वो अट्रांटिक शिटी पर है कोवन का क्या करना आप देखें ना हर वक बैठा ही रहता है यह फुजू बख्वास बन करो रोड्स मुझे यह जादू वाली पकवास नहीं सुननी इस पकवास ने बैंक से पूरे तीन मिलियन डॉलर लूट लिये इतने ज्यदा पैसे एच्चली 3.2 मिलियन कौन है ये कौन हो तुम आलमा ट्रे इंटरपोल से मैं इंवेस्टिगेशन में तुम्हारा साथ बेंगी क्या मजाख है यार मैं पहले ही डेवर्ट कॉपर फिल्ड और उसके दोस्तों का पीछा करकर के ठग गया हूँ और अब ये बेवकोफ इंटरपोल माफ कीचेगा मुझे मगर इंटरपोल मैं भी आपके साथ काम करना चाहूंगी एजेंट रोट्स मुझे नहीं लगता कि मुझे आपकी मदद की जूरत है वो फ्रेंच आदमी कहा है मैं उससे बात कर चुकी हूँ ओ अच्छी बात है तो तुमने मुझे से पहले मेरे विटनेस से बात कर ली तुम्हारा विटनेस तुम तो केस लेना ही नहीं चाहरे थे और वैसे भी वो बेकार है ओ वाकई और ऐसा क्यों है बला क्यूंकि उसका मानना है कि उनका जादू सच था तो उसका मानना है कि उनका जादू सच था, चलो कोई बात नहीं, वैसे इंटरपोल वालों को कोई इतराज दो नहीं होगा अगर मैं इससे बात कर लूँ तो, थैंक यू मैंने अपनी जिंदगी में कभी एक टका भी नहीं चुराया, ओके, मैंने उन्हें पैसे भी वापस देने चाहें, अगर वो नहीं लेते ओके, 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 चलो फर्स करते हैं कि तुमने बैंक लूटा, मैंने लूटा है ठीक है, बहुत खुब तुमने लूटा, लेकिन मैं थोड़ा ना समझ हूँ, क्या तुम मुझे बताऊगे कि तुम लास वेगस से पैरस सिर्फ तीन सेकंड में कैसे पहुंचे टेलिपोटेशन हेलमेट के साथ भाई, कोई बताएगा ये क्या बकवास अलरी है यहां पर ये उस वक्त हिपनोटाइस्ट था, मैंने कहा था न, ये बेकार है तुमसे मैं बात में बात करूँगा, पहले मैं इस कमीने से निपट लूँ सर, शो के बीच में और्डियन्स को अपने टाइस किया गया था, मुझे लगता है कि कमीना शायद इसका ट्रेगर वर्ड था रुक जा भाई, हे हे, रुको जरा मेरी बात सुनो, हे, हे, ATN मेरी बात सुनो, क्या पागलपन है ये, फ्रेंच में स्टॉप कैसे गयते हैं स्टॉप इसको रुकने को बोलो यह नहीं हो सकता, हमें स्की ये मुव्मेंट खित्म होने का इंतसार करना होगा ओके मुझे थोड़ा टाइम दे दो भाई किन पागलों से पाला पड़ा है मेरा एजेंट रोट्स मुझे अपने बॉसिस को इस वाकिय की एक रिपोर्ट देनी है और मैं जब तक वो नहीं बना लेती मैं यहीं हूँ आपको अच्छा लगी या बुरा इसलिए हमें एक अठे काम करना होगा या पिर तुम भी उनसे मेरी तरह वो ही बेकार सावालात पूछते रहो जिनका वो जवाब नहीं दे रहे सब तुम पे है मेरी बात खत्म नहीं हुई देखो मेरा दिन पहले ही बहुत बुरा जा रहा है और मैं बारा घंटी की फ्लाइट लेकी यहां पे आई हूँ और फिलहाल ना सुनने के मूट में बिलकुल भी नहीं तो अगर तुम यह मुकाबला करने चाहते हो कि हम में से ज़्यादा खरूस कौन है यकीन माना तुम हार जाओगे ठीक है इन गदों में से तुम सबसे पहले किसे बात करना चाहोगी इससे डिलन यार ये जो मेंटलिजम इसमें कोई सचाही नहीं होती है कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये कोई साइंस नहीं बस इसे शुगल मेला कहलो तुम उसकी बातों पर यकीन मत करना बस जरा भी प्लीज मैं माजरत करना चाहूँगा आपके उस अफसर से मैं अपने उसे जंगल में मंगल वाले बयान पर माफ्य माँगना चाहता हूं यह सदू है कैसा जंगल में मंगल देखो इसकी बीवी ने और उसने कोई मैं बस मज़ाग कर रहा हूं यह था आपका कार्ट नहीं मुझे पता था कि तुम किसी की बेगम नहीं है और मैं इस बात की इजद करता हूं असल में यह ट्रिक तब काम करता है जब मुझे खोल दिया जाए लेकिन कोई बात नहीं तो अगर तुम्हारा इस केस से लेने देना नहीं है तो यह ताश का पत्ता उस वॉल्ट में कैसे पहुँचा है यह हो सकता है वह बच्चे भला क्या कहते हैं इस चीज़ को हाँ वह जादू सिर्फ सवाल का जवाब दो ही रहा हूं सॉरी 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 यह आप रख लीजिए उसे मत दीजिएगा इस पर लिखा है कि तुम एक मेंटलिस्ट हो वैसे यह मेंटलिस्ट पताओगे किस चिडिया का नाम है करतब होते हैं कुछ थोड़ी सी साइंस थोड़ी से तीर तुके लगाना बस यह होता है बेवकुफ लोगों को थोड़ा और बेवकुफ बनाना अपने मन की हवास बताना इस पर लिखा है कि तुम एक एक वक्त था जब बहुत ज़ादा मशूर थे तुम फोन पर भी लोगों को हिपनाटाइस कर लेते थे कुछ साल यूएस के भी काफी बड़े टूर किये दो टीवी शोज भी रूज के दिन फिर तुम्हारे भाई और मैनेजर ने तुम्हारी सारी जमापूंची हड़प कर ली काफी रिसर्च किया तुमने आई एरस का ओड़ेट भारी टेकसेज तुम्हें जवाल पजीर हुए काफी वक्त हो गया है मिस्टर मकीनी हाँ तुमने बिल्कुल ठीक कहा और तुम्हारी बहुत महरबानी मेरे चाहते हो तो तुम्हें बात सुनो अगर तुम्हें लगता है कि कोई भी वकील जूरी के सामने ये बात साबित करने को तयार है और करेगा तो मुझे कोई एतराज नहीं है और आप एजन्ट रोड्स आपको कोई और नोकरी ढोड़ने लेनी चाहिए यह तुम्हारी पहली चाहिए कि ये लड़की बहुत रास चुपाती है सबसे पहली बात ये कि तुम पहली दफ़ा दफ्तर से बाहर आई हो ऐसा ही है ना ऐसा ही है यार वसे अफसोस हुआ कि तुम्हें मुझे से पता चला तुम मुझे मजबूर कर रहे हो कि मैं तुम्हें किरफतार करूं अग अब जितने मशूर हैं उससे भी ज्यादा मशूर हो जाएगा और तुम लोग ज्यादा बेवकूफ नजर आओगे जितने के तुम हो तुम नहीं मगर यह देखो सीधी बात यह है कि तुम्हारे पास हमारे खिलाफ कोई भी सुबूत नहीं है तुम भी जानते हो इसे प्यार म के सस्ते से सस्ता डॉक्टर भी दो तीन सो डॉलर लेगा पर मुझे दस डॉलर दे दो चलो लड़की के सामने शर्मिंदा हो तो बाद में सही पर दस से कम नहीं लूँगा मैं तुम्हें पता है तुमसे पहले इस कुरसी पर कौन था माफिया डीलर्स कातिल और चोर उन्हे कि जेल में किस ने बेजा जो तुम्हारे सामने बैठा है उसने मैं तुम्हें वार्निंग देता हूं मैं एक हद तक अपने हुझ से प्रकाबू रख सकता हूं तुम्हारे लिए बेहतर होगा कि तुम मेरे सामने तमीज से बैठो अगर अगर तुम इस तफ़ा खुशकिसम लुए तुम्हारे पीछोंगे और जब तुम्हे लगे कि तुमने मुजे पूरी तरह से घेर लिये तब तुम मुझसे बहुत dl- नौही इस बात यहे हैं कि जितना तुमजादा गौर करोगे उतना ही कम देख पाओंगे तुम्वाली तुम्हें कि इस सोड़े में कोई चीज़ है मिस क्या है इसमें कि अच्छिट जादु का पहला उसूल अपने सामने वाले से ज्यादा जाहिन रहो कि अच्छिट जाए आज जाए आज पॉस का जा रही है अपने छोड़ दिया वो लोग इक्रार कर रहे हैं कि वो लोग फिर ऐसा करेंगे वादा घंड़ा पहले तो तुम्हें इस केस की परवाह ही नहीं थी अब क्या हुआ मेरी मुलाकात हुए हैं से है मैंने और्डेंस को चक्या है उनमें से ज्यादा तर लोग तो ट्रेसलर के थे जिनको उसने पैसे दियोए थे लेकिन तुम्हें पता है कि अवाम में कौन बैठा हुआ था और पूरी फिल्म बना रहा था बदा नहीं थैडिस ब्रेडली थैडिस ब्रेडली वो जो टीवी पर आता है जिसकी बहुत सारी डीवीडी बिखती है नहीं ओके वो जादूगरों का भांडा फोड़ता है वो बताता है कि वो ट्रिक किस तरह से करते हैं बात करा उससे मेरी पौने घंटे बाद तुम दोन अपने वला शक्स किया आप वाकई ड्रिंट नहीं लेला चाहते हैं आप नहीं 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 थैंक्यू सर लड़की के सामने मैं ले ले लेती हूँ वाँ कमाल करती है आपने तो है ना कमाल की बात ये देखो हथेली पर लाल रंग इसी तरह ये लोग दूसरों को पागल बनाती है ना समझ आ गई I'm sorry मुझे एक मिनट दीजिए जरा आप इतने च्छे मजिशन हैं तो ये सब को छोड़ क्यों दी आपने तुम्हें पता है पिछली निस्फ दाई में कितने लोग लाइव मैजिक देखने गए हैं एक इशारी च्छे मिलियन और तुम्हें पता है उतने वक्त में मेरी कितने डिवीडीज भी की हैं पांच मिलियन ओ तो ये सब पैसों का मामला है और इस काम में इसलिए पैसे हैं क्योंके जानने से ज्यादा जरूरी है बेवकुफ बनने से बचना तुम्हारी तरह मैं भी उन लोगों के बिलकुल खिलाफ हूँ जो दूसरी लोगों को बेवकुफ बनाते हैं नहायत एहतराम के साथ क्या इस गेम की आपको कीमत नहीं अदा करनी पड़ेगी कैसी कीमत पता नहीं, कैरियर्स, जिंदगिया मुझे लगता है कि आपका इशारा लाइनल श्राइक की तरफ है I'm sorry, कौन? लाइनल श्राइक एक पुराना जादुगर जो के तरिया में डूब गया था तीस साल पहले मिस्टर ब्रेडली ने अपने पहले स्पेशल में श्राइक के ही ट्रिक्स का भांडा फोड़ा था अगले साल श्राइक में वापस लॉटने की कोशिश की उससे हद करिया लगा कि एक सेफ में बंद करके तरिया की तहे में फेक दिया गया और वो डूब के मर गया ओ, वो मर गया? मैंने उसे नहीं मारा उसने खुद को मारा वो कुछ ऐसा करने जा रहा था जिसके वो काबिल नहीं था तुम्हें याद रखना चाहिए कि ये गेम है माफ कीजी, ये गेम नहीं है ये गेम है, तुम गेम हो और तुम्हारे साथ खेला जा रहा है और तुम जो मेरे इतमाद हासिल करने के लिए ये भौणी हरकते कर रहे हो, आई मिन कमान आ, पकड़ लिया आपने जादू नजर का एक फरेब है जब जादूगर अपना हाथ उठाता है और कहता है कि ये जगा है जहां पर जादू हो रहा है तो असल जादू कहीं और चल रहा होता है लोगों को भटकाना जादू का बुनियादी उसूल है मुझे जादू के असूलों में कोई दिल्चस्पी नहीं मुझे बताएं कि उन्होंने बैंक कैसे लूटा अगर तुम्हें लगता है कि उन्होंने बैंक लूटा है तो तुम पागल हो तुम्हें मेरी बात पे यकीन नहीं आएगा पैरेस जाना चाहोगे हर्मिया जरा वो टेलीपोर्टेशन हेलमिट लाना ये एक मजाख है है ना तुम जानना नहीं चाहते कि उन्होंने कैसे किया एक कदम आगे आओ अब हम तुम्हें एक सेकिंड में पैरेस पेजने वाले तुम बिलकुल पुर्सकून रहना और तुम पहुच जाओगे जब तुम पैरेस जाने के लिए तयार हो जाओ तुम अंतर पढ़ लेना दो और आदो मुझी ये काफी होगा बाई बाई मैं वैसे पैरेस आने के लिए सीडिया इस्तमाल करना बहतर समझता हूँ रोशनियों के शेहर में खुशामदी दे जन्री वाँ वाँ तो ये हलमट का तकलुफ क्यूं किया एक मजाक क्या है कुस नहीं ओ तो उन्होंने वाल्ट बिनाय हुआ था येस और ये उस फ्रेंच आदमी के बैंक की सेम कॉपी है उसे प्लांट किया गया था असल में उसे प्लांट नहीं किया गया था उन्होंने उसे चुना था वो जानते थे कि वो किस शहर में है ач में अबंबर वाल अपने हातों में चेंज कर nenhum थी हमारे पास आगया है नमबर फाइव रो नमबर फाइव हैनली प्लीज मुझे सीट नमबर बिला दो लग्फी नमबर थर्टीन क्या आप यह कंफरम करते हैं यह आप यह की सीट नमर है कि उन्होंने उसके जहन को लॉस वेगस आने के लिए तयार किया थे और फिर वो उसे बार बार मजबूर करते रहे जब तक कि उसने फैसला होते है उन्होंने उसका पीछा किया उसे स्टड़ी किया उसके पास कोई मौगा नहीं बढ़िए माफ कीजिए और उन्होंने उसे वेगस में बस एक्टिवेट किया और एक बार फिर सबके दिलों की धड़कन मेरिट मेकेनी अगर उन्हें इसके पैंक का कैसे बता चला तुम मजाग कर रहे हो वैसे तुम बच्चपन से ही एरेटेटिंग हो या तुमने बकाइदा मेनत की है अहां ऐसे ही किसी भी आदमी का बैंक जानने के लिए जादूगार एक खास और नायाब तरीका इस्तिमाल करता है क्या तुम जानना चाहते हो क्यों वो क्या है तैयार हो अहां क्रेडिट कार्ड और इसी तरह से उन्हें कार्ड के लिए सिकनेचर मिला जो उन्होंने पैरिस जो उन्होंने पैसे नहीं चुराई मैंने कहा और उन्हें पैंक नहीं लूटा मेरे खाल के मुदाबक उन्होंने उस वाजाद छपी हुए रिकम का पीछा क्या जो कि उस आदमी के बैंक में जा रही थी और वो भी एक बक्तर बंद गारी में इसके अंतर कुस्ता वाहे वा हाँ लेकिन अगर तुम पहले से ही उसके अंतर तुम आखासा आने करें दंक वालों का चाहिए जो भी मानना हो मगर जो लोग ये ट्रक ट्राइव करते हैं वो जहनी तोर पर इतने मज़ोट नहीं होते हैं तो हमारे गुर सवारों के लिए ये बहुत आसान काल था ही बाइस तो फिर उन्होंने जारी वाली रखम उस वॉल्ट में से कैसे काईब की इसके बारे में क्या कहेंगे आप फ्लेश पेपर दो दिन पहले तक इन लोगों को कोई भी नहीं जानता था लेकिन आई रात के शो के टिकेट सिर्फ 35 सेकेंड में बिग गए लगता है इनको शो बिज में काम्याबी का राज मिल गया है कि अपनी आउडियोंस को साड़े तीन मिलियन डॉलर्स दे दो आप काफी अच्छे मूड में दिखाई दे दे हैं और पिर बच्चों को हाँ हाँ पिर बच्चों को वैसे बुरा ना मनाना लेकिन मैं तुम्हारे दिल के जजबात से वाकिफ हूँ और वो क्या है वैसे मैं जानता हूँ कि तुम डैनियल के बारे में काफी हसास हो और मैं ये भी जानता हूँ कि वो बेवखुफ तुमें घास नहीं डालता अब इसे उसकी जहनी कमजोरी समझो या फिर अखेर अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारा दुख बाट सकता हूँ ओ अच्छा देखो इंसान एक समाजी तरिंदा है लेकिन इस बात में शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए तुम मेरी बहनों जैसी हो लेकिन ये बात भी है कि अगर तुम थोड़ी रहायत करो तो वो क्या कहते हैं समझ गई है वाव थैंक्स तो तुम मेरे सब तालो बनाना चाहत हमारे साथ सफर करने के लिए हम आपके बहुत तो पैसों के लावा ट्रेसलर कैसे क्या लेना देना है इगो ओके तुम्हें कार्ट चुनो इससे देखो ताश में रखो और मुझे बताओ ये मुझे मत बताओ ओके ओके ट्रसलर वहाँ पे मजूद था और वो जानता है कि उ यहां कैसे पहुंच गए वो भी किसी और की मदद के बगए तुम्हारा कार्ट है नहीं मेरा कार्ट तो वह साथमी की गोद में बढ़ा है वो देखो अच्छा शफल किया तुम्हें तुम्हें पता है ये बहुत मुश्किल काम है इस किताब के मताबिक ये लोग एक ट्रिक से कुछ इड़ नहीं है पर मुझे उन लोगों से नफरत है जो दूसरों का फैदा उठाते हैं फैदा कैसे उठाते हैं पर कार्ट कमजोर लोगों को ऐसी चीज़ें दिखा कर जो बयाना की जा सके उनकी कमजोरियों को और ज्यादा बढ़ावा देते हैं उनकी शक्सियत को सब्सक्राइब करें मुझे कुछ खालत नहीं लगता इस यकीन से मुझे बहुत खुश्य मिलती है किया ये तुम्हारा करड है ये हम अहां कूल तुम्हारे छहरे पर यह मुस्कुराहत क्या ये असल है हो सकता है तो फिर मुझे बताओ मिस्टर डिटेक्टिव क्या मैंने तुम्हें थोड़ी थोड़ी बहुत खुश्य मेली है लो पर एक और लतीफा सुनों के एक सर्दार होता है और वह बहुत अकल-मंद है डैनियल मैंने शो में अपने रोल के बारे में तुमसे लो सर्दार आगे गाइस शो की तैयारी करें ओ इधर आओ जरा तुम नो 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 क्य lived to offend मुझे था लरौ भी तो मुझे सो दूरी हो फ्लीस तुम से दूरी हूं दूर स्क्रिर्विया नहीं नियु पूरे एक साल से तुमारे ये चोटे-मोटे ट्रिक्स वगर देखनाए है यह सब जुट क्यान तुम्हें अखे बारदी लगव कुछ बदया अगर यह अ तो आठ तुम बहुत जिदी बच्चे थे, यूनो वो थोड़े अथरे किसम के मीन, तुम्हारे एक कुटा था, ताकतवर किसम का, बड़ी जालमाना किसम की नसल का था, क्या कहते हम उसे वो, I think, बुल डॉग दर हकीकत मैं एक बहुत शर्मीला बच्चा था, और मेरे पास एक सफेद, खुबसूरत सी बिल्ली थी, संदुकडी I'm sorry ठीक है, मैं ट्राए करता हूँ, मुझे ट्राए करें तुम्हारे गाब कमउन, मुझे एक मौका और तो, एक मौका से फॉर्ट आपका मा की तरफ से एक अंकल था, और उसका नाम काफी पहलवानू टाइप का नाम था, मरदाना किसम का, जिसमें ताकत चलकती हो, और मा सुमीद भी, वो बंदा भोला भोलू टाइप का, भोलू नाम था उसका बहला? ओके, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा, काफी करीब थे, क्यूंके मेरे अंकल का नाम था, गपकपंगम खान, अच्छा, संदोखडी और गपकपंगम तुम्हारा बाच्पन था, ऐसे उम्मीद करता हूँ कि आज का शो इतना बुरा नहीं होगा, डांट वरी, आप एक मिनट रोको सरा, एक मिनट, वो औरत कहां गई, हे, हे, कहां गई थी तुम्हे, एक फ्रेंच गर्ल जो जॉब की आड में यहां गुरूम फेर रही है, नहीं तो, दर हकीकत मेरी लिए यहां पे फ्रेंच बोलना एक नेम अथर, वो औरत नजर आ रहे है तुम्हे, ये मे लोग यहां अंदर जाहिए, बाकी के तीस यहां पर चते, बालकनी, टैरस हर जगां पर नजर रखनी है, वाव, सो साल पहले विल्यम रॉबिंसन ने अपना नाम चूंगलंग सू रख लिया था, और इसके बाद उसमें पूरी जिन्दगी लोगों के बीच अंग्रेजी न मैं लगता मैं उनके आथों में खेलोना हूँ, मुझे समझ नहीं आरी हमारे पास उनके खिलाफ सबूत क्या है, इनके दाबों में कुछ नहीं मिलेगा, लेनल श्राइक, सेंट्रल पार्क में, इसने एक आदमी को रोका और उससे कार्ट पर साइन करवाए, तब वो पार्क में तुम्हें कोई आदमी नजर आया, नहीं, पर मेरे पास एक उड्लियूस है, वो जादूगर एटलेस ने अपनी टीम के सब लोगों को ट्रेकिंग ब्रेसलेस लगाय हूए थे, कौन से ट्रेकिंग ब्रेसलेट्स, उसकी सारी टीम ने हाथों में ब्रेसलेस बैने हूए ह और वो सारे ही एट फ्लैट मेंट बने हैं, तो अगर एटलेस ने ट्रेक करेगा, नेक्स्ट, तो यहाँ पर हमारे लोग मुबाइल कमांड यूनिट से उसको ट्रेक कर लेगे, ठीक है, कोई भी हरकत हो, तुम मुझे कॉल करना, काफी दार, तुम इस मामले को गोर से नहीं देख रहे हो, डिलन, पैरस में एक जगा है, पॉन डिजार्ट, अक्सर सुभो के वक्त में वहाँ, बेंच पे बैठा करती थी, वहाँ लोग ख्वाहिश का अज़ार करते हैं, और पुल के साथ एक ताला लगा देते हैं, और फिर उसकी चा भी तालाब में फेग देते हैं, सारा दिन यही होता रहता है, माए लवर्स, बुढ़े लोग उस चाबी को तालाब में डूपता हुआ देखते रहते हैं, और उनका राज हमेशा के लिए डूप जाता है, ये हकीकत भी है, और इसके साथ साथ जादूई भी, तो, क्या तुम्हें ये मुम्किन लगता है कि कोई पांचवा घुर सवार भी होगा? हाँ कदीम बिसर में एक और इसरार किरदार ने जनम लिया था, जिसे कहते हैं, आंक कहा जाता है कि उन्होंने इस काम में महारत हासल की थी कि फिर उन्हों से खाना च्छीन कर खरीबों को दिया जाए उनका मक्सद था जादू को इनसाफ के तकाजों को पूरा करने के लिए इस्तवाल करना तो क्या हमारे घुर सवार भी अतने बेवकूफ हैं कि वो इस दास्तान पर यकिन रखते होंगे तो क्या वो कानून और मनतक के इन उसूलों को तोड़ते रहेंगी जैसे कि उन्होंने लास वेगस में किया या ये दोगे और तारीकी से भरी हुई माशरे की दल्दल उनको बदल देगी बहुत खूब मिस्टर ब्रेडली अगर तुम यहां मदाखलत करने आए हो तो बहतर होगा यहां से चले जाओ क्योंकि मैं नहीं रुकूँग अगर मैं किसी चीज में मदाखलत करूँ और उसे रोकना चाहूँ तो रुक जाती है टेक फाइब आपके मुम्किना गाहकों के हिसाब लगाने पर मुझे पता चला है के तुम इस से ढ़ाई मिलियन से ज्यादा कभी नहीं कमा सकते ये मेरे पास चेक है साड़े दीन मिलिये इनका भागने के लिए? उड़ जाने का मेरा जहाज आपका इंतजार कर रहा है हमें खुद से मजाक नहीं करना चाहिए मिस्टर ट्रेसलर तुम उन्हें बलंद करना चाहते हो और मेरा मकसद उन्हें नीचे उतारना है इसका मतलब कि हमारा सौदा तै नहीं हुआ लेहाजा हमारी दुश्मनी जारी रहेगी खुल के बात करूँ मेरा बैंक अकाउंट तुमारे बैंक अकाउंट से बहुत ज्यादा बड़ा है और मेरे वकील ज्यादा ताकतवर हैं और वो वो जकड के रख देंगे तुमें और इतना बेबस कर देंगे तुमें के तुम अपनी सारी जिंदकी की जमापूंजी और अपने सारे असा से गवा बैठोगी और अफसोस कि तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे मिस्टर ट्रेसलर मैं पहली दफ़ा दमकी नहीं सुन रहा और मैं आपके सामने हो सही कहा मगर मैंने तुमें पहली बार दमकाया है और अगर तुमने कुछ किया जिससे मुझे नुकसान हुआ तो जो तुम उन्हें नीचे उतारने की बात कर रहे थे वो तुमारे साथ होगा और वो भी इस तरह के तुमें अपनी बर्बादी का एहसास नहीं होगा ओम्स ऐसे नहीं कहते एक रिवायत के मताबक वो शख्स जो घुसा उतारने के लिए कुडिया को इस्तिमाल करता है असल में वो अपने आप पर घुसा उतार रहा होता है जा सकते हैं बड़ी मज़े की बात थी तुम तो कहते थे तुम्हें जादू पर यकीन नहीं अब मैं तुम्हें तुम्हारे सबसे ज्यादा रोमैंटिक एक्सपीरियोंस के बारे में बताता हूँ सुनना चाहोगी तुम मस्सा तो दूर ही रहो नहीं देखो अगर तुमसे दूर रहा मैं तो तुम्हारे करीब कभी नहीं हो पाऊँगा जो मैं कभी नहीं चाहूँगा ठीक हाँ बदाखलत की माफी चाहता हूँ मैं बस आप लोगों को गुड़ लग कहने आया था ताकि बाद में तुम अपनी वेबसेट पर हमें एक्सपोज कर सको वो भी ओन डिमांड तुम ऐसे नहीं कर पाऊँगे नहीं आप लोगों का स्पेशल प्लैन है आँक के लिए हाँ सुना है वो जगा काफी खुबसूरत है बहुत से सितारे और चांद की चांद निमी किसी भी जादुगर के खाब की ताबीर है वो तुम बहुत दूर आ गए हो कभी किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि कुछ खोटे सिक्के और चोटे बच्चे यहां तक आ जाएंगे अगर खोटे सिक्के से मुरादा आपकी मैं हूँ तो मैं आपसे सिर्फ यह कहना चाहूँगा कि मैं आपका बहुत यह शुकर गुजार हूँ कि आपने मुझे इस काबल समझा आपके इजाज़त हो तो आपके बारे में थोड़ा बताऊं अहां जरूर क्यों नहीं ओके मैं देख रहा हूँ एक चोटा सा लड़का जो बड़ा होके एक बड़ा जादू कर बनना चाहता था मगर वो बचारा बिल्कुर बेस खाबल नहीं था इसलिए तो वो बैचारा इस फील्ड के सबसे घटिया काम पर लग गया और टैलेंटेट लोगों के सहारे उसने अपनी रोजी कमाना शुरू कर दी क्या मैं करीब पहुंच रहा हूं लगता है मैंने ठीक ही बताया है इससे पहले कि आप जाएं मैंने एक नहीं चीज़ सीखिया है कि आपके पास थोड़ा टाइम होगा ओके किसी कार्ड का नाम ले पांड का बात शुका था मुझा ओके कि तुम्हारी बाई आस्तीन में है वो अच्छा नहीं तो नहीं यहां पर तो नहीं है कि आप अपनी वो बेकार सी वेलवट की जेब चेक करेंगे हाँ हाँ बहुत शुक्री आपके यहां आने का लेकिन असल में यह टैलेंटेड लोगों की जगा है इसलिए आप यहां से यह नो मैं चलता हूँ करें दुनिया से ना चला जाना लेडीज एंड जेंटरमाइंट स्वाय मेरेजमेंट आपको आज की परफॉर्मेंस में खु केह दिया है कि आपने कवरिज कर सकते हैं तो अपने दोस्तों को कॉल कीजिए अपलोड कीजिए स्ट्रीम कीजिए ट्वीट कीजिए शोचंदी मिन्टो बाद शुरू हो जाएगा कि तुम्हारी घड़ी अच्छी है कि हाँ ये खांदानी घड़ी है ओ बाइदवे मुझे पता चल गया है उसने वो ट्रिक कैसे किया किसने श्रैक ने तो जब वो 14 साल का था उसने सेंट्रल पार्क के दरख में एक सुराख होदा एक आदमी को रोका जो के एक बार में काम करता था और एक रूटीन के ट्रिक के लिए उससे कार्ट साइन करवा और उसादमी की रिटाइमेंट के वग पूरे 18 साल के बाद जब श्रैक ने परफॉर्म किया तो उसने उसी आदमी से कार्ट साइन करवाया और ब्रिलियंट वो कार्ट दरख्त में था ये 18 साल उस दरख्त में रहा वो कार्ट दरख्त में था और पूरे 18 साल उस कार्ट के एर्द के वो द्रख्त उगता आया I mean come on ये जादू नहीं है असल बात ये है कि ट्रिक का मकसद करीब देखना नहीं था इसका मकसद दूर अंदेशी था यानि अपने माजी में पूरे 20 साल पीछे देखना स्ट्राइक के डूपने के बाद उसकी लाश कभी नहीं मिली तुम क्या कहना चाह रही हो और तर ट्रेसलर पेश करते हैं जैक फॉयल्टर हन्वी रिप्स मेरिक मकेनी और डैनियल एकलस तो पेशे किनमत है चार घूर सवाग तैंक यू इस से पहले के हम शुरू करें हमें अवाम में से एक मर्द और एक और एक और चाहिए होगी जिनके नाम हम आज की परफॉर्मस को कर सकें एफबी आई के एजेंट डिलन रोड्स और उनकी खुपसूरत और नातजर बेकार असिस्टेंट इंटरपॉल की आलमा ड्रे जी और एजेंट रोड्स ने जाती तोर पर ये तहया किया हुआ है कि हमें बरबात करना है हमारी तरफ से उन्हें खुली छूट है अगर उनने अकल है तो कर लें ये जादू असल में है क्या हमारे जाती ख्याल में ये महद नजर का फ्रेम होता है तो मैं चाहूंगा कि आप देखें पूरी तवज़ों से देखिए हमें क्योंकि जो करतब आप देखने वाले हैं हो सकता है कि वो आपको जुड़े हुए ना लगे लेकिन यकीन कीजिए कि वो जुड़े हुए है ये भी हो सकता है कि ये सौ मुक्तलिफ ट्रिक्स हो या हो सकता है कि ये एक अजीन नजर का धोका हो और अब दुनिया के करदीम फ्रिक्स में से एक जैनि अगर आप माइंडा करें तो ये बॉक्स सब को खूल कर दिखाईए कि ये मुकमल तोर पर खाली है अब हमें आप में से बारा बहादूर वालंटियर्स चाहिए अब मैं इस प्यारे से करगोश को जो मेरे पास है यहाँ पे मौझूद इस मिस्ट्री बॉक्स में डाल देती है इस हाल में दो पिंसिल्स हैं जिनके पास भी हैं वो यहाँ पहुचा देती है और अब तुम मंतर पढ़ हो ज़रा अंतर मंतर और मैं ये जादू की छड़ी इस पे घुमाता हूं बगैर किसी वज़ा करें और फिर फ्लफी आपकी आँखों के सामने से जादू इस तरह से गाइब हो गया है अगर आप लोगों ने कभी इजतमाई हिपनेटिजम नहीं देखा तो आज देख लेंगे और आज रात हम आपको जादू के कुछ कर्टब करना भी सिखाएंगे हम सब जानते हैं कि वो फर्गोश इसी बॉक्स के अंगर है और फर्गोश मौद्जाती तोर पर निकल आया है और ये आयना भी हम बाहिर निकाल लेते हैं जिसके वज़े से महस लगता है कि ये बॉक्स एमटी है जब तुम फ्रीज का लफ सुनोगे तुम सब फुटबॉल प्लेयर बन जाओगे और तुम्हारा काम होगा पलटना जपटना जपटकर पलटना और उद्धेर के रख देना है तुमने कौटरबैक को तो कौन होगा कौटरबैक? हम सब ने हैट में से खर्गोश को निकलते देखा है लेकिन किसी ने खरगोश में से हैट वे निकलते हुए देखा है तुम्हें पता चल जाएगा के क्वाटरबैक कौन है वो जोर से एक लफ्ज बोलेगा Freeze ये लोग सब लोग हाथ मिलाएए वान टू थ्री गवाटरबैक मुदाबार जाहिए अपने सीश पर बेठ जाहिए मुझे लग रहा है बहुत जल्ड आपकी जरूरत पड़ेगी बहुत जल्ड बहुत जल्ड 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 झाल वाके तुमारा वजल काफी कम हो गया है वक्ते के दुरान हमने आपको आपका मौजूदा बैंक बैलंस लिखने को कहा था अब वक्त आगया है कि आप वो इंवलप्स लिखा लिए और अपने हाथ में पकड़िये अब आप सब मिलकर अपना नाम जोर से पुकारिए सारा मिलकर चलिए जोर से हाँ हाँ क्लेमेंट फिदर रेनिक वो रहाँ ओके तो एक थी डीना रॉबिंसों मैं हूँ ओके नाम नाम पुकारो सारा जोजेफा है की मैं हूँ जोजेफा मैं चाहूँगा कि आप अपने बैलंस पर फोकस कीजिए और एक से दस तक गिनते की लिए क्या पहला हिंसा पांच का है हाँ फिर सपड़ो और थोड़ा तेज लुक जाए जोजेफा क्या आज की तारीख तक तुम्हारा बैंक बैलंस पांचो बासट डालर है हाँ बिल्कुल इतना ही है कि मुझे आप सोच है कि तुम खलप करें हैं ओके इंटीना वान फोर्ट सेवन सेवन हाँ थैंक यू मगर असल में आप भी और वाकी सब लोग भी खलप हैं क्लामेंट तुम्हारे अकाउंट मेंचे हजार फात सो डॉलर तो नहीं हैं बलके सारे में भी खड़े हो जाएं सब लोग प्लीज अपने अन्वलाप्स अपनी पैशानी पर रखिए अपने नंबर पर ध्यान दीजिए ओ ये तो ये तो बहुत अजीब है ओ मेरे खुड़ा ओ ये बहुत अजीब है मुझे कहते हुए अफसोस हो रहा है वगर आप सब गलत है यहां मौझूद हर शख्स घलत सोच रहा है कि वो जितने पैसे सोच रहा है उसके अकाउंट में उतने ही पैसे हैं मुझे याद आया मैं बताना चाहूंगा कि हमारी आज की शाम बलकुल नामुम्किन होती हमारे एक बहुत ही प्यारे और महर्वान दोस्त के बगेर आर्थर ट्रस्ट लोग खूब तालिया बजाई है खूब तालिया बजाई है आप नमारे फिनले के लिए फुरुदे स्टेज कर आजेए फ्लीज की बात कर रहे हैं हाजरी और आप सब की सीट के नीचे जो टॉर्च है उसके जिरिए अपने पेपर को गरम करना शुरू कीजिए आप सब को अपना बालंस नजर आ जाएगा आज आप परिशान ना हूँ हमने आपके लिए फिर टॉर्च हो गई है ले आओ क्या हो रहा है वहाँ पे टैनी वेट ये काफी अजीब है क्योंके एक सेकंड पहले ये बता रहा था कि एक लाग च्वालिस जार पांच सा उनासी डॉलर्स थे इसमें मगर अब अब इसमें सतर हजार डॉलर्स कम नजर आ रहे हैं जोसेफा क्या प्लीज खड़ी होंगी जी अब आपका नया नमबर क्या है अब मेरे अकाउंट में सतर हजार पांसो बासिट डॉलर्स है जरा सोच ये लेडिस एंड जेंटल्मन क्या ये मुम्किन है जोसेफा का बैलन्स उतना ही बड़ा हो जितना आठ का कम हुआ है हेई जरा गोड़ से देखो फिर कुछ हो रहा है ऐसे थे वाँ ये कम हुआ है आठ का बैलेंस मजीद दो लाख असी हाजार कम हुआ है दीना रॉबिंसन आप अपना बैलन्स बताओ दो लाखी कासी हजार चार सुस्तितर डॉलर्स अब हमें एक इतराफ करना है जी हमने आपसे जूट बोला था आप मेंसे किसी को भी रैंडम ली नहीं चुना गया था आप सब लोगों में एक चीज मुश्तरिक है आप मेंसे जितने लोगों को चुदा गया है वो अमरीका में आये एक बहुत बड़ी तुफान से मुटासिक है यह कुछ ने गाड़ी अपने कारोबार अपने प्यारों को मगर आप सब इंशोड थे की कंपनी से आपको फुक्रा आया गया नेसर अंदास किया गया आपको पैसे नहीं दिये गए यह सब शो के लिए किया जा रहा है है ना अगर आप अपनी उन ओडियंस के सामने कुछ क हुआ नेकिं यह सब सच है पाता नहीं क्या यह वाग्य हो रहा है मुझे नई पता मैं नहीं मता सकता कुछ को really यह दोने कि हैं कि हम कैसे कर सकते हां अपमारे पास्वार थैसे कि लिए बुए को का इंफिमेशन कहां से आ यार्ट, तुम तो ये चीजे हमें नहीं बता हूँ पूर्य के बाता है, यह वाक ही हो रहा है, और उन्हें से लूट लिया है। कि उन्हें बाहिर मत निकलने देना। जैसे हमने तुम्हारे पास हवाई जहाद शोर लिया है। तुम जहन्रों में जाओगे रुगो, रुगो, कोई अपनी जगद दिना हुए फी, वाटर्मेंग, वाटर्मेंग अप्चार उसवाद, गुटनाज भुग vivreominaिको खार्मेर्में, वाटर्में कारवया वाटर्में जहीर जह वाटर्मेंगाद पर्में, वाटर्म Sure याटर्म मोजश एकारश वाटर्मtime ठीक है, सब लोग गली में चले जाओ, गली में चले जाओ पॉर्टरबेट, चोड़ दो, मुझे ठेकर के सामने मिलो, टेकर भी साथ लेक्के आना, चलो, चलो, जल्दी दरो, अभी रितलो, मुझे ट्रेकर दो, आँ चले, FBI, पीछे टो, डिलन, ये जा रहा है वो, रेट डॉट को फालो, ठीक है, मैं पीछी जाता हूँ, जाओ, उन्हें खेरा दादो, निकल लेना पाई वो, वो बर्गंडी से बाई तरो मुर गया है, चले बोरो, पाईब। हें पीछर, पीछर, चल्दी गप हो बर्बंद से शमाल की तरजी आगा है, ठाएब। чув된 वो बर्विन में मुष्टिक हो गया है ना नदी, कहा हो तुम? एक्स्कुज में विचेज़ ढूँ वो चेहिंसे सुक जारा है रुक जाओ क्या कर रही है दो क्या कर रही हो तुम? वोलिपुलियन हुस्मे जारा है विचेज़ ज़ाओ सब्सक्राइब करें आपको ट्रेक कर रहा हूं आज सुबू हमारे स्क्यूरिटी अदारों को बहुत शर्मनाख हाला का सामना करना पड़ी जब एफपी आई टास्क फोर्स की काबियत में लोगों ने उस वक्त तुंगलियां उठाई जब इन्वेस्टिगेशन की इंचार्ज मिस्टर डिलन रोड्स का मजाग उडाया गया उनकी बेवगोफी ने उन्हें अवाम के बीच में पिल्कुल एक मस्खरे के तौर पे पेश किया ये बात बड़ी तेजी के साथ पूरे मुल्क में खैल रही है गुर सुवारों ने हमारे तमाम सिक्यूरिटी अदारों को लाजवाब कर दिया है अब से दो रात कबल गुर लासवेगेस में बजाहर एक बेंक लूटा था लेकिन अभी तक उनके खिलाफ कोई भी सुबूत नहीं क्या कर रहे हो तुम नाजर नहीं हा रहा तुम्हें मैं तुम्हें लेने आई हूँ मुझे तुम्हारी फिकर है हैरत की बात है तुम्हें मेरी फिकर है और मुझे तुम्हारी फिकर है जैलन उसके पास कोई हत्यार नहीं था और मैं उसे गोरी नहीं मार सकती थी हाँ मगर तुम नहीं उसे जाने दिया क्योंकि यह ऐसा एक खुब्सूरत फ्रेंश लड़की जो एक दिन मू ठाके मेरे पास चलिया दिया और कहती है कि मैं तुम्हारी पार्टनर रूट मुझे पताओ कि आखिर तुम हो कोना और तुम्हारा मकसद क्या है मैं खामखा तुम्हारी नजाकत से दुखा खा गया यह क्या है इसांक से तुम्हारा क्या लेना देना मैं आज राद इस पर बिलकु भी बात नहीं करना चाहती वैसी तुम्हारा यह रूप शराफत वाले रूप से बहतर है खुद में थोड़ी हिम्मत पैदा करो तुम Mr. Bradley Mr. Tresler आपसे मिलना चाहते है Sir Thank you तुम्हारा उनसे क्या लेना देना है बताओ मेरा हाँ क्योंके तुम्हें पहले से पता होता है कि वो क्या करने बाले हैं और कहां जाने बाले हैं हो सकता है तुम्हें सुनकर अच्छा लगें पर तुम्हारा इससे कोई तालुक नहीं प्लीस मुझे समझाओ कि इसका मुझसे कोई तालुक कैसे नहीं है यह एक मैजिक ट्रिक है मिस्टर ट्रेसलर जो बेनुल अक्वामी स्केल पर खेला गया और आप इसमें है जैंतरमांतरम जब वो असल करतब दिखा रहे हो तो आप तवज्जो का मरकस थे अच्छा एक करोड़ चालिस लाक डॉलर की तवज्जो हाँ और आपकी यही अनाज जिसने आपको उनके साथ चुरू में जोड़े रखा यही आपकी आँखों का पर्दा है तुम्हें पता है कि आप मुझे बर्बाद कर देंगे जानता हूं बगर नहीं करोगे ना ही उन्हें बर्बाद करोगे यह अजीम ट्रिक चाहे जो भी है यह बहुत साल पहले डिजाइन किया गया था और मेरा यह मानना है कि जो कुछ भी होने वाला है वो हम सब को हैरान कर देगा तो मेरा आपको मश्वरा यह है कि आप अपने स्पेशल सीट पर बैठ कर यह तमाशा देखें क्यूंकि आपने इसकी बहुत कीमत अदा की हुई है तुम जितना भी इस से कमा सकते हो मैं दुग न दूँगा अगर तुम अब उनका भाना भोड़ दो तो ऐसा कर सकते हो तुम मेरी कीमत पाच मिलियन होगी मैं पागल लगता हूं तुम्हें मैंने कब कहा तुम जितना भी इस से कर सकते हो मैंने आ सकते हो व्ह seem to be पाउर हो त Π 그러나 तुम जितना भी मैं कि पाउर चेंग्म तुममौव organization जितलो दो choosing भी मैं छो ह्समा तुम मेरिट ने कहा था कि मैं कभी ओफिसे बाहर नहीं निकली तो वो ठीक कह रहा था मैं एक रिसर्चर हूँ यही मेरा काम था तो इस सब का क्या मकसद है अगर तुम इसको गोर से देखो तो आँखी असल जादू की नेगेबान है और इसके प्रैक्टिस करने वालों की महाफिस भी जो लोग इस रास्ते पर चलना चाहते हैं उन लोगों को अंधा दून हमारे एकाम की पैरवी करनी होगी यह सच नहीं है पर कुछ लोग इसे सच मानते हैं मैं देखू इसके मताबिक वो एक सदी में नए लगों को सिर्फ दो दफा लेते हैं तो क्या हमारे घुरसवार ये शूज इसलिए कर रहे हैं ताकि इस चीज में दाखिल हो सके पता नहीं पर ये मेरा अंदाजा है हो सकता है ये लोग बगएर मकसद के बेंग रूट रहे हूं सिर्फ अपने शोकी शान बढ़ाने के लिए हो सकता है ये महस कहानी हो मगर इसकी कोई सेंस नहीं बनती और मुझे नहीं रखता इसकी कोई मंता की दलील मिल सकती है ओ तो तुमने हाल मानना जाए मेरा मानना ये है कि कुछ चीज़ें सिर्फ तभी दर्याफ़त की जा सकती है है जब हम उनमें टूब कर देखें अ हां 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 थैंक यू सारी मगर आंग का वजूद है हमें मानने पड़ेगा कि वो हमें देख रहे थे है रहा हाव हमें को इसे देख रहे थे मगर जादू के जर्ये नहीं। तुम्हारा शक्स ही था ये तुम्हारा, फोन है यह नहीं यह तुम्हारे, फोन की ला कर दो यह एक डिवाइस किसी ने तुम्हारी सारी कॉल्स और सारे मेसेज़ेस देखे हैं इसी वाजा से वाम से दो कदम आगे लान देतो इन पर मुझे एटलस की इंटेरोगेशन टेप लाकर दो यह सर वीडियो चल गई है ओकी फावड करो चलो चलो रोग दो ओकी फ्रेम बाए फ्रेम चलो पूरा प्लिक करो यहां रखो जूम करो और जूम यह देखो यहां इसने मेरा फून चुराया क्या यह ट्रांस्मेटिंग कर रहा है सिर्फ जब तुम कोई कॉल करोगे या मैसेज भेजोगे तब करेगा इसे वापस लगा दो और फॉन भी ओन कर दो वो नहीं जानते कि हमें इसके बारे में पता है इस लामे से हम उनसे एक कदम आगे चलेंगे और हमें इसी तरह से चल उन्हें निचोड के रब्तो थाकि ऊन्हें पटा चले कि हम कौन है और एक ज orchard रूटा हूं के लिए सिकुरम वह सदॉटर नफिया क्या वो जानते हैं वहां वह चीन के लिए काम कर रहे हैं किसके लिए काम कर रहे हैं तो में तो जेल जाने की तयारीं किन में तुम वहम करना छोड़तो वैसे ऐसा होता है उता होगा तुम्हारे साथ लेकिन हमारे साथ नहीं होगा तो फिर चुप रहो तुमने हमेशा चाहा है कि मैं तुम्हें बड़ों की तरह ट्रेट करूं तो अब बड़ा बन के दिखाओ मुझे टाइम है प्लैन के काम करो और जि यह उसी खजाने की तलाश में हूं इसकी खातिर तुम सब यहां हो फिर मैं चला जाओ जब यह काम खतम हो जगा तो जो तुम्हारे जी में आएगा कर लेना मैरे लेकिन तब तक इसी प्लान पे रहो एगाई वह आ गया है ठीक है तो फिर चलते हैं क्या इसे उतर जाने को जाओ जब हो जब ले डान मेरे साथ है कि थर भोक्यो डिलन गड्री उवतने डाऊ है ओचले ख़ा जब हरो मेरे को मेन कौने हमा तो वे आगले का sound अच्छा बताओ क्या मेरे पैसे ठीक खर्च हो रहे है बिल्कुल ठीक खर्च हो रहे है अब तुम मुझे बताओ तुम्हें तुम्हारे को जवार कैसे चाहिए बुने होए या तले होए जले होए मैं शेफ को बता दो बताओ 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 व्याई anti operator पुम्हें, तुम्हें किदा लोग हम चोटो के लिए जाओ है कमीने कहीं के क्या खेल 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 रहो तुम सिक्स पे सब कुछ ठीक है सेवन पे मुव करो कॉभी तर साथ पे चलो तो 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 पहां पर सल जाओ रुक जाओ रुक जाओ कि लिए अब लो एक मेनए, एक मेनए कि वाकी? मुँई तो बेन्गा! जाएगे घृट जाएगे जाएगे अब जाएगे करए कर दो तबाव जूनेट दोग्न दोटों करो यहां सब क्लियर है हर अच्पिन राफ्टे को बंद कर दो है वापसाओ एफबी-ईन, मैं नहीं हूँ मुझे का जागी है तुम लेकिया क्या रॉकआ प्रॉश्ट कॉन्म पीगोनी कि अधी जो पाइब कि मुझे गाड़ी में बैठने को मत कहना हो कि मगर वहां मेरे बस में कुछ बहुतनुम्हें पर भरुसा नहीं है तो बताधे मुझे वादा करो कि आ इंद मुझे छोड़के नहीं जाओगे जिताली यह बहुत बाद में कर सकते हैं फ्लीज नहीं क्या था ही ठीक है मैं वादा करता हूँ अब चलो का पार के बो, के पार का बो का बो जा के बो अट अट जा रखवा आचले वो जुघता है कोज़ दूदी वो अरियप पुझाँ पुझाँ मुझाँ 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 वी वा रभ वा वा आपर इस की तर्श हमारे जा रही है ये उिस नहीं है डिलन रोप हम नौ़ट की तर्श जा रहे हैं आप आप उपर सिस्घुआ कर एंड़। कि अब अब आफ यह घ्टेज अजे नहीं है सब लेखों कहा हुआ कोए ऑल दन झाल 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 कि अक्रश्ब आया buy यहीं। इदए रॉँ रॉट्ज है टो टोट्ज बेचे एटाव जो जो डिरा टे अफरेथा टोट्ज तोट्ज अटोट्ज इंट इस डिला टोट्ज आप यह मर्शाइगा यहापे जादूगरों के पशुरो मारूफ गुरूप चार गुर सवार की कहानी में आज उस वक्त एकमगीन मोड आ गया जब एक पुलिस मुकाबला जो चाइना टाउन में शुरू हुआ उसके बाद मुल्जमान का 59 स्ट्रेट ब्रिज पर पीछा किया गया जहां पर एक खौफनाक हादसे में जादूगर जैक वाल्डर की मौत पाक्या हो गए जो चार गुर सवार का हिस्सा था फिल्हाल बाकी तीन जादूगरों का पता नहीं चल रहा कि वो कहा है डिलन उन्होंने पता चलाया कि जैक की गारी में कौन सा पेपर था उन्हें पता ही ये क्या है और ये भी कि वो बच्चा उसे बचाने की कोशिश में क्यों अकनी जान से गया थी क्या हो चले पहले तुम ये कॉल सुन लो ये ज्यादा जो किसकी है तुम्हारे दोस्त थेड़िस प्रेटली की हेलो तुम्हें जादूगरों के एसिस्टंट के किरदार के बारे में तो इल्म है ना मिस्टर फोल्स हाँ उसका मकसद होता है कि लोगों की तवज़ों दुरसी तरफ की जाए तुम ठीक होते अगर तुम खलत न कह रहे होते जब तुम जादूगरों के पीछे लगयों तो वहाँ वो मासूम लड़की तुम्हारी डोरी कहच रही है तुम्हें ये बात समझ में कैसे आती है कि इंटर पॉल वाले तुम्हारे इसिस्टन के लिए कोई ऐसी लड़की भेज़ेंगी जो पहली दफ़ा बाहर निकली हो उसने खुद को केस पर लगाने की रिक्वेस्ट क्योंकि उसे केस पर लगाया गया था ओ बहुत खुशकिस्मत है वो जैसे ताश में से कोई रेंडम काट चुना गया हो वैसे अचानक तुम्हारी ये हमदर्दी मुझे हजम नहीं हो रही इसमें तुम्हारा क्या फाइदा है मैं तो खेल बराबर कर रहा हूँ यू मालूम परता है कि मेरे साथ ही खिलाडियों ने बेरिया पहन रखी है समझे तुम रफ़तार पकड़ो एजेंट ट्रोन्स तेश चलो ये रही वो सेव नो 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 ये क्या कर रही है आपे ये इस केस को हल करने की कोशिश कर रहा है हम पिछले पाए साल से एक प्राइट सेक्यूरिटी कांटेक्टर अलकॉन की इन्वेस्टिकेशन कर रहे है और उन्होंने तकरीबन आदा बिलियन डॉलर अपने पास चुछा मैंने तुम से नहीं पूछा उससे पूछा है मैंने वो रकम एक वेर हाउस में एक वाल्ट केंदर है हमारे ख्याल में वो वाल्ट जादूगरा का फाइनल टार्गेट है वो जादूगर जो ब्रिज पे मरा था तुमने जो उसके हाथ से फाइल चीनी वो एलकॉर की क्लासिफाइड फाइल थी चाहे तुम उनके बारे में जो मर्जी कहानी बना रो लेकिन तुम्हारे जादू कर महद मामूली चोर है वो फाइल कैसे मिली उन्हें वैसे तुम्हें भी ये बात बहुत दिल्चस्प लगेगी एजेंट रोड वो न्यू और्लियंज में तुम्हारे मुबाइल कमार्ड सेंटर के जरीये मेरे सरवर तक पहुंचें और मज़े की बात उन्हें कोर्ट तुम्हारे फोन से लिये थे तुमने हम सब को उनका पीछा करने के लिए कहा था वैसे कि इतनी ना अहली तुमने इस केस में लिखाई है वो अपने आप में एक बहुत बड़ा जादू है जंतर मंतर आप ये केस मेरा हुआ क्या अब ये केस इसका है ओ चले जेंटलमेंट है है मुझे तुमसे बात करनी है मुझे ये बताओ कि आखर तुमने ये केस क्यों लिया क्या हमारे यहां एक मिसाल है घर का बेती लंकड़ाई तुमने सुनी तो होगी तो मेरी एक बात तुम कान खोल कर सुन दो क्योंकि मैंने अब तक तुम्हारा कुछ भी नहीं बिकाड़ा है तुम्हारे सामने कितना जलीर हुआ हूँ मैं भी मेरी हाद से ये केस जा रहा है और भरोसी जैसे किसी भी सीज़ का नाम मेरे सामने मत लो तुम अपने जिन्दगे में जैक की सबसे बड़ी खाहिश यही रही के वो दुनिया का सबसे बड़ा मजिशन बन सके मैं ये तुने कह सकता कि उसकी ये खाहिश पूरी हुई लेकिन मुझे यकीन है वो जहां भी है बहुत जादुई जगा है मगर बात यह है बात यह है कि हमारे यहां एकटे होने का मकसद यह है कि अब हम पीछे नहीं मुड़ सकते हमारा मकसद हमारी जाद से कही बड़ा है और हमें इसे हर खीमत पर हासल करें हम बेर हस्तों से यूनिट पांच और छे जुनुवी और बखुली रस्तों को ब्लॉक है है वो सेफ कहां गई यह क्या है कोई मुझे बताएगा कि वो सेफ कहां चली गई वो तो अभी बाहर लेके गए हैं जब तुम अंदर आए एवन ने ओर्डर किया था जूट बोल रहे हो तुम सर आपने फोन कॉल की थे और कहा था कैसे जाने तो अपनी बख्वास बंद करो मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा हूँ क्या हुआ यहां पे तुम मुझे साच बताओ कि तुमने क्या किया बख्वास बंद करो अपनी तो कि अब जो कि कि तर साथ यह क्या कर रहे है यह बेट होवन का कॉंसर्टों बजा रहा है डी मेजर में वह से इसका है टीम ट्रक में लोड कर रही है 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 यह क्या हो रहा है यहां पर हमें ओर्डर मिलें अब तुम्हें मैं ओडर देता हूं इसे खुलो जरा ओके अब मेरा प्लान सुनो इस वक्त उनके मुताबक यह से यहां से जा रही है तो इस सेफ का पीछा करते हैं हम वहां तक पहुंचते हैं कहां जा रही है यह फाइफ पॉइंट्स अगली गली में तो हम फाइफ पॉइंट्स जाते हैं हम जाएंगे यह हमें उन तक पहुंच ठीक है चलो तुम दो लो बेर साथ रहो प्राइस यह मुझे आफिस वालों ने कर भी बेजा है उन्होंने बीस मिनित पहले ये वीडियो यूट्यूब पे चड़ाई है बात यह है कि हमारे यहां हिकटे हुने का मकसद यह है कि अब हम पीछे नहीं मुड़ सकते हमारा मकसद हमारी जात से कहीं बड़ा है और हमें इसे हर कीमत पर हासल करना है जब आप हमें फाइफ पॉइंट को इंस पर साथ बजे बराइरास देखें तो जैक वेडर का नाम यादो है आप जा रहे हैं वहां ठीक आदे गंटे बाद यह शुरू होने वाला है मुझे नहीं पता भाई मैं ज्यादा फैमी तो नहीं हूं अगर ये लोग बहुत बहुत चलाक है रोट्स ये लोग सिर्फ इंटर्टेनर है अगर हमेगा चाग तो सब्सक्राइब करते हैं तो च्छाथ बशलाए को तो आपके रहते हैं सब लोग ट्रक्पर नज़र रखें और देखना की क्यों कुन आता है कॉपिए एजेंट रोड्स फुलर अहां बोलो यहां पर कोई ट्रक की तरफ बढ़ रहा है और यह एक औरत है प्रीज शिक यह क्या हो रहा है आपे यह तो वही टीवी वेला बंदा है अपनी गैंस नीचे करो यह देखो कौन आया पांचवां घुर सवार तुम पागलों क्या मैं भी तुम्हारी तरह उन का पीछा कर रहा हूं मैं किसी का पीछा नहीं कर रहा तुम हर दफा मुझसे एक यह तो वही मुझे लाइनल स्राइक वाले वाकिय की रहरसल लगती है जो के मैंने पहले शो में किया था अगर तुम उससे भी बड़े बेवकुफ नजर आना चाहते हो तो फिर खोलो इसे और जब तुम ऐसा कर रहे होगे एजन ट्रोल्स तो मैं चाहूंगा कि जो तुम्ह क्या होगा कि मुझे तो ज़रा नो यह क्या कि पिछेट जाओ कि एक अच्छा मैजिक ट्रिक किसे पसंद नहीं होता तुम एक बार फिर खाली सेफ का पीछा कर लेइत है उन्होंने फिर तुम्हें प्र तुम्हें टुम्रा कर शुरू शुरू हो रहे हैं, चलो अपने पूंसे से कही सवार दुशना चाहँ का, मिस्टर मेंस वो असल से वकाँ फिचेट ओ, पिचेट ओ, आसे सेड़ों, जल्दी ऩाश टो हमें जादु क्या है ? जादु एक दोका है, लेकिन दोका जो के- खुश करने के लिए गिया जाए तफरीह देने के लिए मुतासर करने के लिए और देखें, पिचेट ओ, आससा टो मुझे जल्दी ये सब बात है यकीन की इतवार की वरोसे की इन सब खासियतों के बगेर जादू का वुजूद नामुम्किन हो जाएगा अगर इनसान इन खूबियों को आला मकसद में इस्तमाल करने के बजाए जूट और धूपे के लिए इस्तमाल करे तो क्या हो जाती फाइदे के लिए या लालश के लिए तो फिर ये जादू नहीं रहता जुर्म बन जाता है तो आज रात हमारे आखरी कर्टब के लिए आप कुछ चीज़े ठीक करने में हमारी मदद करेंगे ये क्या हो रहा है या जूब्स मुझे नहीं पता शोटाम ये कि इत्यों कि तुम चानाब तो तुम जानते हो नुच पर बंदो को त्यार कर लो अभी मुझा परोसा करो डिलन को एक बार करके दिखू रूगो पर उसके पीछे जा रहा हूं मैं तुमारे साथ हो मैं ही रोकोगा चल्दे करो उनका ध्यार करना फुलर झाल झाल पाल कि इते हैं ऑज्ड़ किक फी गाहर चाहूच बादने साफ एक आग अचे मेला था कृते है न्यो कहा हुड़ चेहिसा नुछ आगाँ एंक यहाम के टुम ज माई इस नही coração जो कहुए तूम जा टुम कहा थी Techill इस नहीं है उछ खुष्ण संस्दू और और नहीं बास इतना ही अच्छी बात थी शुम्रिया लग गए मुझे दिल पर मैंने यह नहीं बताया कि मुझे कहां लगी हो अच्छी इस सब खत्म होने के बाद हम क्या करेंगे अपने अपने घर शो के बाद हमारी सब इंस्ट्रक्शन्स खत्म अगर आंग का वजूद ज्यान थी कि मैं जानता हूँ मी थू बस इसस अधर मेंच नहीं कि को रहे हो और ने करूद आपको उने जानेना पाइग आगागो दिल्जी को रॉपकडू आगऊ क्वार्व प्रफ कर दो अपड़ा प्रफ कर दो कि अरे किल बगवास यह थे लाना तो अपर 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 उपर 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 ना तो लो नू झार्ट जादू जगाने का शुक्तिया आप जैसे हुप्तुरत राडियंस हमें कभी नहीं दिली बदकिस्मती से हर अच्छी चीज़ की तरह इसे भी ख़क्न होना है तो चलिए हमारे आज के शो का आगास करते हैं खुदा हाफिस कहकर हमारा मकस्त लोगों को सिर्फ एक जादू के शो पर बुलाना था और इस तरीके से लोगों की जिंदगियों में जादू भरना है फाइप प्येटो ते सफ़र हम सब के लिए बहुत हसीन रहा है वगेरा बक्ता गया है हमारे खायब होने का गुड़नाइट न्यू यॉयॉर्क और हम पर यकीन करने का शुक्र है प्रीव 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 झाल करेख प्रीव झाल I'm sorry तुमने ठीक कहा रहा है, यह मकसद आंसे पड़ा है ऐसा पहली बार हुआ है कि मैं जीत कर भी खुश नहीं हूँ I think अब सब खत्म हो गया है अच्छा तया हम धच्छा मैं धादोये है तया हम मैं एार भार मैं पीए्छा देखिए देला है प्लाओव तुमनिनननना डंख़ुण आशना रख़ुचिए विल्या है विल्या है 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 यह यह देखा क्या तो असल पैसे कहा है कुछ बश्च बश्च पर कर लो कि बश्च बश्च पर कर लो मुझे पास आया गया है सही कह रहे हैं तो मैं यह साबित कर सकता हूँ यही मेरा काम है जैसे मैंने पेशन कोई की थी कि वो तुम्हें पागल बनाएंगे अरे यार यह ड्रामा बन भी कर दो अब वैसे यहां कोई कैमरास मजूद नहीं है साथियो मैं अपने दोस्त के साथ कुछ वक्त अकेले गुजारना चाहता हूँ जे ठीक है मेरे पास तुम्हारे लिए एक खबर है क्या तुम यह सुनना चाहोगे अगर काम की हुई तो सुनूगा यह सलाखें इनसान को सोचने का वक्त देती है मुझे समझ आ गई है कि उन्होंने यह कैसे किया दूसरी शो में खर्गोश वाला ट्रिक याद है वो बॉक्स कभी खाली था है यह नहीं इसी तरह वो रूम भी खाली नहीं था वेरास में पहुशने के बाद घुर सवारों में असल सेफ वहीं पर छोड़ दी और पूरे कमरे को एक बड़े खर्गोश वाले बॉक्स की तरह बदल दिया तुम बहुत जोश में वहां पहुचे और तुम्हें लगा के सेफ पहले से ही खायब हो चुकी है फिर वही गलती दोराई तुमने वो यही चाहते थे कि तुम्हें लगे कि सेफ वहां नहीं है और तुमने अपना मोर्चा छोड़ा और वहां से चले गए तो जब तुम वहां खुबारों के साथ खेल रहे थे तो वेर हाउस के अंदर चोड़ी चल रहे थे कौन गर रहा है जैक वाल लोई नहीं नामूम्किन वो तो मेरे सामने मर गया था हाम अगर वो नहीं मरा यह लॉक्ट है तुमने सुना नहीं था कुछ भी लॉक्ट नहीं होता वेल ज़न मिस्टर वाल्डर बहुत भूट अब तुम बच्चे नहीं रहे हो जैक वो एक स्टेंडर्ड एफबीयाई गारी में भागा था है ना फिर तुम उसके पीछे पूल पर चलेगे जहां बाकिक और समार उस्यासी एक और गाड़ी के साथ तुमारे इंतजार करें थे उन्हें तुम्हें बेवुकूफ बनाने में और सुच करने में ज्यादा वक्त नहीं लगा जब तुम उसे बचाने के लिए उस जलती होई गाड़ी की तरफ पड़ें और हेरो बनने की कोशिश केंगें और तुमने अपने जाद इत्मी खद्रे में डाल दी और वो भी मुर्दा खाने के एक मुर्दे के लिए कोई इतने बेचीता और खातरनाक क्लैनिंग क्यों करेगा वो भी सिर्फ एक आदमी को पसाने के लिए उन्होंने लूटी हुई रकम अपने पास भी नहीं रखी आहां यही बात मझे समझ में नहीं आ रही लेकिन मैंने जो तुम्हें इंफॉर्मेशन दे वो तुम्हारे केस को हल करने में तुम्हारी मदद करेगा बल्कुल भी नहीं क्या आखिरकार मुझे मौका मिला है कि मैं लाइनर श्राइक की जिनकी की कहानी को पढ़ सकूँ उसकी वापस लोटने की कोशिश उसका एक्सिडेंट इंशोरंस कंपनी जिसने फैमिली को पैसे देने से इंकार कर दिया ट्रेसलर इंशोरंस वो बैंक जिसके अंदर पैसी थे क्रेडिट रिपब्लिक आफ पैरिस इन इशारों से क्या समझाती है तुमें ये दुनिया कमेलों से भरी पड़ी है कहीं सारे मामले का मकसद रात के दो बज़े हमें सेंट्रिल पार्क बुलवा कर मरवाना ना हो नहीं हम बिलकुल वहें पर हैं जहां हमें होना चाहिए हमें बस ढूंड़ना चाहिए ये? लाइनल श्राइक का दरख्त और शीशे में जड़ा ये ताश का पता अब हम क्या करें मेरा नए नजरिया सुनो तास्तान ये है कि आँख हर तरफ है इंतिजार करें ये अजीम तरीन जादुगरों का कि वो खुद को अलग कर ले मामूली जादुगरों से शायद ये तुम्हारी बात हो रही थी क्योंकि तुम्हारे दिल में भी ये शदीद खायश थे कि तुम इस आँख का इससा बन सको मगर तुम इस काबल नहीं थे तो तुमने उन्हें तुबाह करने की कोशिश की मगर इसकी बचाय क्या हुआ तुमने उन्हें नराज कर दिया आँख का कोई वजूद नहीं तो फिर ये बताओ इस सब के पीछे कौन है किसी आदमी का पागल बने ये जहनी मरीज है कोई कोई ऐसा जो अपना सब कुछ दाओ पर लगाने के लिए तयार है जो ये काम करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है और जब तक ये काम खतम नहीं होता तुम्हारे पास कोई मुझे इतला नहीं जाये मुझे नाम चाहिए नाम बताओ मुझे मैं नहीं जानता के कौन है लेकिन उनके पास वेर हास तक रसाई थी ताके वो आईने लगा सके वो हमेशा मुझे से एक कदम आगे रहा और FBI से भी हाँ उनसे भी आगे रहा एक दो दफ़ा नहीं बलके हान दफ़ा यू लगा जैसे के वो हमेशा उनके उनके बीच में था तुम पर क्यों ये सवाल अपने आप से बूचो तुमने ठीक कहा इस वक्त का बहुत इंतजार किया मैंने जरा अपना चेहरा देखो तुम कौन हा तुम मजसे क्या चाहिए तुमे क्या चाहिए मुझे मैं बस सारी जिंदगी तुमें इस सेल में देखना चाता हूँ इस चार दिवारी को खुरते हुए और सोचते हुए कि तुमसे क्या गलती हुई कि किस तरह तुमारी अना ने तुमारी अकल पर परदा डाल दिया तुमने हमेशा सूचा के तुम एक कदम आगे थे मगर तुम हमेशा दो कदम पीछे थे दिलन एक मिलाड रुगो दिलन यह कैसे हुआ दिलन क्यों मुझे इसकी तवक्को बिलकुल नहीं थी नहीं यार वैसे ही काफी काफी अच्छा था थैंक यू जब मैंने कहा कि कमरे में सबसे स्मार्ट होना चाहिए मुझे बिलकुल बुरा नहीं लगा ओके ठीक है हैंली मैंने इसे कभी इतना हैरान नहीं देखा मैं इसे भी अपनी तारीफ समझूँगा हे मैं मुझे माफ करने मैंने तुम्हें बहुत तंकिया देखो एक बात सुन लो मैंने इन काफिरों को एक नजरिये पर जमा रखने के लिए बहुत मेहनत की है तुम मेरा यकीन करो प्लीज महरित तुम हमारे साथ हो यह हुई ना बात आओ असल जादू है चार मुख्तलिफ चीजों को एकठा करकी एक चीज़ बनाना और तुम लोगों ने बिल्कुल यही करकर दिखाया है खुशाम देद इस आंक में खुशाम दी असल जादू है यह सब वाक्या जोड़ा हुआ था क्रेडिर रिपॉब्लिकन ट्रेस्टलर इंशोरंस कैसी है तुम तुम सुना और अलकान अलकान असल में एक सेफ बनाने वाला शक्स था वो सस्ता स्टील इस्तमाल करता था तो जब कोई उसके अंदर हो और सेफ को द्रिया में फिंक दिया जाये तो वो पिचक जाती थी और वो फस जाता था वो तुम्हारा बाप था उस शो से पहले वाली सुबो हम दोनों ने काफी वक्त साथ गुजारा जब मेरे बाप ने कहा कि मुझे काम पर जाना है तो मेरी आँख्यों ने जाने से मना कर रही थी और वो मेरे जजबाद समझ रहे थे तो उन्होंने मुझे अपनी घड़ी दी और कहा मेरे आने तक तुम इस घड़ी पर वक्त किनो तब से लेकर आज तक मैंने उनकी घड़ी को बन नहीं होने दिया और उस वक्त से मैंने खुद से एक वादा कर लिया मैंने पूरी प्लाइनिंग की हर चीज़ को तफसील से देखा लेकिन एक चीज़ गैर मतवक्य थी वो तुम हो मैं जानता हूँ तुम्हारे नस्दी के इस केस का मंतव की अंजाम यही होगा कि तुम इस केस को सॉल्फ करो और मुझे मुझे रिमसाबित करो जो तुम्हारी मरसी हाँ पर तुम कानून और मंतव के बारे में मेरे ख्याला जानते हो जानते हो ना और तुम ये भी जानते हो, मेरा माना है कि कुछ चीजें ना बताने में ही बहतर ही है अभी कौना उसका ताला खोलना है अभी को लागाओवप बच्छीरघ भी पूलना उन्हें प्रावप अभी है युझ सावरस्ट आफ प्रावप देश्वले कि वे युझ देए हैं अभी का क्वीर आफल्एक ये सावर्फटर एक व्यार में है अजड जा खोग्या है पोल नहीं कितो, क्यम्हें किविसी और अजये एंग के और में अजय किसी आप में वहा है वहा है तूड़ झाल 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 जाल बहुत थकावट हो गया यार यह जगा तो ठीक हो सरा यह कहां पर आगे हम लोग क्या काट कबार से बढ़ी है यह जगा कमाल की है क्या यहां पर हमें नया कॉस्टम मिलेगा मुझे तो एक जिसे चमकेले कपरों से बहुत नफरत है मैं नहीं पहनूगा कुछ भी ऐसा यह तो दोस्तों काट काहां पर है कैसे काट क्या मतलब तुम्हारा कैसे काट्स कि ओके